विद्यातियों नमश्कार, आज मैं जिस साज के बारे में आपको बताने जा रही हूँ, उसे कहते हैं सितार, सितार जो है उत्तरभारत की प्रमक्तंत्रवात्यों में आता है, सितार ना केवर राश्टी स्तरपड बरकी अंतराश्टी स्तरपड भी अपनी पहचाने लिए भी है ये बहुत ही मीठा सुर्लिया साज है इसको के बारे में आदेखिये कि जो इसका ये मुख्यत है दो भाग है ये उपर ही हिस्सा जो आपको नज़र आ रहा है इसको कहते हैं डांड या डांड जो की लकड़ी से बनती है ये जो कोल हिस्सा आपको नज़र आ रहा है इसको कहते हैं तुमबा ये कग्डू से नेवित होता है और ये अंदर से खोकला होता है इसके उपर ये लकडी से जो एक पतला अवरंट है इसको तबली कहते हैं ये तबली कहलाती है यहां से आप इसके इधर ये नीचे इस भाग में देख रहे हैं ये तिकौने अकार की जो पट्टी सी लगी है इसको कील या लंगोट कहते हैं इसी सी जो है ये आप दिख रहे हैं ये वायर यानी तार इससे यहां से ये यहां बधे रहते हैं और फिर ये यहां पर होते वे उपर क्योंग जाते हैं ये जो आपको चौकी रूमा दिख रही हैं दूर ये कहलाती है ब्रिच या गुरच ये उपर के तारों के लिए है बड़ी वाली और ये जो है नीचे के तारों के लिए फ्रिक्थ होती है ये आपको जो मूती और ये इनर जरा रहे हैं इससे कहते हैं मन का अब देखिए ये जो है इस तरह से ये जो है इसमें ये तार है अब ये तार यहां जाके इस तरह से जाके यहां पर आप देखिए कि ये दो आपको हाथी नाथ की बनी वी ये दो चीज़ें दिख रहे हैं इसको कहते है अटी यानि इसमें तार अटकता है यहां से इसमें पसाइके इसको यहां से जाता है और यह कहनाता है तार के है यानि इसके अंदर से होता हुआ तार जाके आगी जाके यह यह खूटियां है ये जो आपको नजर आ रही है ये खुटिया है ये आपको जो इस तरीके नजर आ रहे है बदेवे इनको कहते हैं परदे और इंगलीस इनको Friends कहा जाता है इनका नाम पुरा नाम सुन्दरी और साली इंका ये भी इनको कहा जाता था देखें सितार में मुक्य तार जो है वो जो उपर जो आपके लिख रहे हैं ये साथ तार प्रमुक्तार होते हैं जिसमें की पहला तार ये जो पहला तार है ये बाज का तार कहलाता है बाज का तार जो है सबसे प्रमुक्तार होता है सारा जो बादन होता है इसी तार पर होता है तो ये बाज का तार है बीच में ये दो तार जो होते हैं ये जोड़ी का तार कहलाते हैं यानि ये बाज का तार ये सबसे पहले बाज पर दो तार जो होते हैं ये जोड़ी का तार कहलाते हैं उसके बाद दो तार आते हैं ये पंचम के तार आते हैं ये जो दो तार आपको दिख रहे हैं ये एक बड़ी चिकारी और एक छोटी चिकारी ये हैं ये इस तरह प्रियूप में आते हैं तो ये मुख कितार जो है वो है कितारों की संख्या है साथ इधर में आपको यह छोटी ब्रेज जीया चौकी दिख जैसी दिखाई दे रही है यह जो है यह तार होते हैं यह जो हमारी सबसे छोटी उंगली यानि कणिस्ठिका होती है इसकी नाखुन से इसको छेडा जाता है यानि जस राग जो भी राग हम बजाते हैं उन राग के सोरों में इसको मिलाया जाता है यह कहलाते हैं तरब की तार जिनका हुख्यों देश, गूंच, उत्पन करना और इनकों छेड़ते ही यह पता चल जाता है कि यह जिस राग में मिले होते हैं तो राग आप तरुक पहचाल सकते हैं जैसे अभी यह मैंने छेड़ा तो यह जो है राग यमन में मिला होगा है तो इस तरह से यह में तार है यह आपके तरब की तार के लाते हैं जब ज्यादा अंतर रहता है सोरों में तो उसको खोटियों से कसना और उतारना चड़ाना पड़ता है यानि तार को उतारा और चड़ाया जाता है जब राग जब सितार में का जो शूश मंतर रहता है जैसे स्वरों में हम देखते हैं कि बहुत थोड़ा सांतर है तो उसको जो है इस मन के की साहता से ठीक किया जाता है कि यदी स्वर उतर रहा है तो इसको थोड़ा चड़ा दिया जाएगा यदी स्वर यदी सवरी चड़ा हुआ है तो उसको उतार देंगे और यदी सवर उतरा हुआ है तो उसको यो नीचे करके उसको चड़ा देंगे है तो इस तरह से ये इसमें प्रभूप जो है वो अंगे है और ये इसका है अब जो इसका है अब इसमें क्या है ये आपको जो मेरी उंगले में दिख रहा है इसको कहते हैं मिजराव ये हम दाइने हाथ की तरजनी में इस तरह से इसको पेहना जाता है और इस से बाज के तार पर इस तरह से स्ट्रोक लगाया जाता है हाँ एक जगे में पता आपको पूल गई कि डांट और तुमबा जिस स्थान पर मिलते हैं इसको गुलू कहते हैं गुल या गुलू कहा जाता है ये जगे जो है वो गुलू कहलाती है तो इस जगे पर ये अंगुठा इस तरह से तिका दिया जाता है और फिर पहले वाया पर इस तरह से इस तरह से स्ट्रोक लगाया जाता है तो श्रूतपत्थी होती है और बाया हास से इन पर्दों के से थोड़ा सा हटी उंगली इस तरह से रखी जाती है इसको अंगली से इसको प्रेशर दिया जाता है तर जोग ये प्रेस करते हैं तो उस्वर उत्पन होता है अब जैसे मैं यमन का आरू अब्रू आपका बजारी हो तो इस तरह से इसका वादन जो है होता है और मुख की तैस में दो स्टोक जो है वो प्रधान रहते हैं यानि दा जब तार को अंदर की तरफ खीशते हैं तो दा कहलाता है स्टोक और जब बाहर इस तरह से करते हैं तो उसको रा कहते हैं यानि दा और रा किसी के फिर अलग अलग वेडिशन्स होते जाते हैं जब उसको तेज बजाते हैं तो दिर-दिर-दिर कहते हैं फिर उसमें अलग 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 कट उसके बजन के हिसाब से दार-दार दिर-दिर-दार-दा इस तरह से उसके अलग अलग जो है बोल जो है उसमें बसते हैं और तब उसमें जो है इस तरह से अलग गब्रियों किया जाता है पर मुकित है जो वो बोल है वो दा और राही यानि दो बोल होते हैं दा और राही तो इस तरह से ये सितार की बनावट है और इसको बजाने कर इ दरिगे का जरी का जरी का जरी है Thank you